Three types of game school में खेले जा रहे हैं और कुछ स्टूडेंट जो है वो दो तरह का गेम खेलता है, लेकिन कोई तीन गेम नहीं खेलता है, तीनों ही गेम नहीं खेलता है। तो इस स्टेटमेंट को कौन सा डायग्राम सही बता रहा है वो आपको बताना है। यहाँ पे डायग्राम दिया हुआ है इस तरह से, मैं आपको बना देता हूं। यहाँ पे इस तरह का दिया हुआ है और एक और है यहाँ पे कुछ इस स्टाइल में, ठीक है। इसको पी एज्यूम किया गया है, इसे क्यू और इसे आर। ऑप्शन यहाँ पे मैं यहाँ देता हूं, ऑप्शन है P and Q, P and Q. Option B है P and R, option C Q and R और ऑप्शन डी नन। ये बतानी है। ओके आइए, thank you, thank you Rajat ji. अरे आप तो कम से कम इतना बता दिए कि मैं आता हूं थोड़ी देर में, बहुत लोग तो आते हैं और ये भी चले जाते हैं, ठीक है। धन्यवाद आपका कि आप इतना रिस्पेक्ट दे रहे हैं। ऐसे ही विश्वास जगाने की आवश्यकता है। चलिए इसको सॉल्व कीजिए। तो आज हम लोग पूरी तरह से सेट को हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। आंसर सी, आंसर सी। अच्छा आंसर सी में कैसे तुम बता रहे हो? आंसर सी में क्या है? क्यू एंड आर है। क्यू एंड आर दोनों में देखो कि क्यू एंड आर में ए वाला जो पार्ट है, ए जो पार्ट है वो तीनों सर्कल में आ जा रहा है, तो ये दो है ना, ये बता रहा है कि नहीं, इस इस फिगर में जो है ना, कुछ लोग ऐसे हैं जो तीनों गेम खेल रहे हैं। तो इसलिए ऑप्शन तो सी जो है वो क्यू एंड आर, आर में भी क्या है, आर में भी देखो ये जो पार्ट है उसमें तीनों सर्कल आ जा रहा है, ए भी सर्कल आ जा रहा है, ए भी सर्कल आ जा रहा है और ए भी आ जा रहा है, तीनों आ रहा है, ए वाला पार्ट में तीनों आ जा रहा है। जबकि कह रहा है कि none play all the three games, इसीलिए सी तो नहीं होगा। अब बताओ कौन सा आंसर होगा, ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा? डायग्राम से पहचानो, तुम्हें वो डायग्राम बताना है जिसमें दो खेल रहा है लेकिन तीसरा नहीं खेल रहा है, मतलब कि ऑल the three नहीं खेल रहा है, दो गेम खेल रहा है। चलो हमें लग रहा है ऑप्शन डी होगा, क्योंकि इसमें भी देखो, इसमें भी देखो ए वाला जो पार्ट है उसमें इस, इसका भी आ गया, इसका भी आ गया और इसका भी आ गया, तो ऑल थ्री इसमें भी आ गया। यस, नन लग रहा है, वेरी गुड, हाँ नन होगा, करेक्ट है, क्योंकि सभी में जो है ना कॉमन मिल जा रहा है, है ना, तीनों खेलने वाला मिल जा रहा है, इसीलिए ऑप्शन इसका डी सही होगा। D is right answer, very good, D सही है।